वो डाक्टरनों फ्रेंड आप लोग कैसे हो तो प्लीज कमेंट में जरूर बताईएगा और आप लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत सौकत है तो आज मैं तनी रेडी हो के कहां जा रही हूँ तो आज मैं जा रही हूँ अपने ससुराल मेरे हैस्बंड मुझे लेने आ र लग रहा है तो प्लीज बताना और साड़ी कैसी लग लगी मेरे पर हो सिंपल साड़ी है तो रुकना नहीं है सिब जाके वापस आना है मुझे सिब एक देड़ घंटा में रुकूंगी ससुराल में और आप लोगों को बताऊंगी और मेरे ससुराल के घर में कौन-कौन रह में दिवरानी के बच्चों को कपड़े लेने के लिए तो यह मेरे घर के बाहर जश्ट यह सब भोया गया है घर के मेरे ससुराल के बाद तो यह कहा है यह आलू की खेती है और और कहा हब मिर्ची कहा मिर्ची है अजरा यह सब आलू की खेती आप देख सकते हों और मपर महां पर फलावर से सब फलावर करवद न कौन-कौनगाने सारी चेजी यहां परало की गई यहां पर और यह मिर्ची की यह पेड़ देख सकते हैं मेरे घर के पास इतने सारे से सब्जी बोई गई है और तक खुबसुरत सा लग रहा है यह सब इंदम देखने के लिए यह हमारी देवरानी जी का बेटा है यह बाबू दात कितना दात है दात दिखावा तो मैं अपने ससुरा ला चुकी हूँ तो अभी मैं अपना बेटरूम दिखाती हूँ यहां पर हम लोग कोई रहता नहीं है सिर्छोटी चाची हमारी जो छोटी सास है उनकी फैमिली पुरी यहां पर रहती है तो मैं अपना रूम दिखाती हूँ काफी दिन से बन था अपना घर अपना ही होता है तो थोड़ा सा सामान बिख्रेव है तो प्लीस इसको इग्नोर किजेगा आप लो चलिए आप लोगों को बताती हूँ मैं यह यह मेरा रूम है पर बिख्रा हुआ है सारा चेज क्योंकि यहां पर कोई रहता नहीं है तो यह मेरे हजबंड जी आप लो मिल लीजए हाइ बोलो नो सब्कुरी हाइ तो अब यह थोड़ा सामान बेख रहे है तो यह हमनों सारी चीजे कर ले मैं मेरे हजबंड ही है यहां पर मॉंभी पाप म मॉंबई में है तो अभी अपना दुसरा रूम भी दिखा देखेंगी सबसे मिलाओंगे अपनी देवरानी लोग से भी तो घर के बाहर जो नजारा में आप लोग को बताई चुकी हूं करके तो चली थोड़ा टाइम बाद मिलती हूं का हां बता ला ना बता ना ना मेरे नाम कला बढो बलो अ बला नाम का बोली इस जली से बुला तो और नाम का बताओँ पर ने का बताओं रहां बटाओं इक चोटा इस बड़िए वर्वा स्मय् बोलो मेरा नाम चाक्ची है बोला आपको किसा लाइ तो अभी मेरा जार युमाई के मरी हैस्बिन के साथ फिर से मेरी हैस्बिन कैसे लग रहे थोड़ा बताना और ये श्वेटर उनकी भावी ने सीला है काफी अच्छा लग रहा है करके में आई थी कैसा लगा को बहुत बेकार लगा बोलो ना अच्छे से कैसा लगा बताओ बहुत बेकार लगा टाइम पास मेरा बोलो ना आपको कैसा लगा अच्छा लगा तुम आई तो अच्छा लगा तुम आई तो अच्छा लगा और तुम जाओगी तो बेकार लगी, बस, चलो, हो गया तो मैं अप साडी को इसे कलर का पैनी आप लोगों को तो बता होगी ठंडी भी काफी है तो मैं राद भर रुख गई यहाँ पर, मैं गंटे के लिए आई थी बट यहाँ पर मैं राद भर रुगे, अभी मैं मैं ममी के घर पे जा रही हूँ और मैं अपना पुरा लुक बताती हूँ, मैंने कैसा उनसे कलर की साडी पेनी और मैं कैसी लग रही हूँ करके और धूप अच्छी खासी निकल चुकी है, और तो वीडियो का एंड मैं यहीं पर करती हूँ, आप लोगों को मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ ने वीडियो के साथ करके, और भी हमें कहीं जाना है करके, तो वो भी आप लोगों को बताऊंगी, कहां जाना है तो जहां भी जाओंगी आपको लेके जाओंगी बट मैं अपना फूरा फूल लुक दिखाती हूँ उसके बाद मैं वीडियो का यही पे एंड करती हूँ तो थैंकिस सो मच और आप लोगों को नेक्ट वीडियो में मिलती हूँ तो बाबाई यह मेरे बाद की हैं उनके बाद यह सबसे छोटी है तो आप लोगों कैसे लगा था अच्छा लग रहा तो इनके बच्चे लोगों को अभी वीडियो मेंने डाला है करके हूँ